हेलो इन्वेस्टर्स, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। तो आज की वीडियो में हम बात करने आ रहे हैं सिंटेक्स इंडस्ट्रीज लिमिटेड के बारे में और साथ ही बात करेंगे इसकी मार्केट की लेटेस्ट अपडेट, जिससे आने वाले समय में सिंटेक्स इंडस्ट्री फिर से हमें मार्केट में कब तक रिलीज होते हुए नजर आ सकती है। तो आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो वीडियो को अंत तक देखना। चलिए शुरू करते। सिंटेक्स इंडस्ट्रीज़ की आज की बड़ी न्यूज़ की बात करें तो रिसेंटली मेरे पुराने वीडियोस में मैंने आपके साथ शेयर किया था कैसे वेल्सपन ऑल ओवर इंडिया में सिंटेक्स के जो न्यू यूनिट्स ओपन करते हुए नजर आए, जहाँ पे ऑलरेडी इन्होंने उत्तर प्रदेश और हिमाचल प्रदेश में ऑलरेडी इन्होंने अपने यूनिट स्टार्ट कर लिए। और साथ ही कंपनी के चेयरमैन ने कहा था जब भी सिंटेक्स फिर से मार्केट में उतरेगी तो एक न्यू विजन के साथ उतरते हुए नजर आएगी, जहाँ पे आप देख ही सकते हो कंपनी ऑलरेडी प्लास्टिक पाइप्स के सेगमेंट में उतरते हुए नजर आ रही है। और साथ ही कंपनी का मानना है जो इनके वाटर स्टोरेज टैंक है उसमें काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट करने वाले। तो ये काफ़ी बड़ा ये अपडेट देखने को मिल रहा है सिंटेक्स के रिलेटेड। लेकिन जो सबसे बड़ी अपडेट आज हमें देखने को मिली सिंटेक्स में, जो फोर्थ मार्च की एक बड़ी अपडेट देखने को मिली है, जहाँ पे वेल्सपन ने सिंटेक्स इंडस्ट्रीज़ का एक और मैन्युफैक्चर यूनिट ओपन किया मध्य प्रदेश में, जिसकी कीमत हमें करीब करीब साढ़े चार सौ करोड़ रुपए के आसपास देखने को मिली, जो कि काफ़ी बड़ी न्यूज़ है। और रिसेंटली आपने देखा होगा कंपनी कंटिन्यूसली अपने न्यू यूनिट्स ओपन करती हुई नजर आई, जहाँ पे मध्य प्रदेश में भी इन्होंने करीब साढ़े चार सौ करोड़ को एक बड़ा इन्वेस्टमेंट किया है, जहाँ पे कंपनी क्रिएट करेगी एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़, करीब करीब साढ़े तीन सौ लोगों को इसमें रोजगार भी मिलते हुए नजर आने वाला है। तो देखा है तो कंपनी कंटिन्यूसली बड़े बड़े यूनिट्स ओपन करते हुए नजर आ रही है, लेकिन अभी भी जो स्टॉक कब मार्केट में रिलीज होगा इस पर कोई हमें अपडेट देखने को नहीं मिल रहा है। और काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स भी आते हैं कि सिंटेक्स इंडस्ट्री के रिलेटेड कि काफ़ी ज़्यादा लोग इसमें फंसे हुए हैं और काफ़ी ऊपर के लेवल से फंसे हुए और ये स्टॉक कब मार्केट में रिलीज होगा। तो जहाँ तक मेरा पॉइंट ऑफ व्यू, आप रिसेंटली कुछ महीनों पे नज़र डालोगे तो काफ़ी तेज़ी से वेल्सपन कंटिन्यूसली जो न्यू न्यू यूनिट्स ओपन करते हुए नजर आ रहा है ऑल ओवर इंडिया में, और सभी के सभी आपको सिंटेक्स इंडस्ट्रीज़ के नाम से ही देखने को मिले, जो कि काफ़ी गुड साइन देखने को मिल रहा है यहाँ से। और जैसे कि एनसीएलटी कोर्ट से कोई भी स्टॉक को कोई जब टेक ओवर करता है तो उसमें काफ़ी लंबे समय अक्सर चला जाता है। कभी-कभी कोई कंपनी एक महीने में उतरती है तो कभी-कभी का एक दो तीन साल भी लग जाते हैं। लेकिन सिंटेक्स इंडस्ट्री में रिसेंटली जो चार पाँच महीनों में जो बड़े-बड़े हमें अपडेट्स देखने को मिले, तो यहाँ से आप इजीली प्रिडिक्ट कर सकते हो बहुत जल्द फिर से सिंटेक्स इंडस्ट्री मार्केट में रिलीज होगी और आपको आपके शेयर्स मिलेंगे। लेकिन साथ ही मार्केट में एक ये भी न्यूज़ चल रही है कि सिंटेक्स इंडस्ट्री जब भी मार्केट में रिलीज होगी वो एफपीओ के थ्रू होने वाली है, और एफपीओ के थ्रू जब कोई भी कंपनी रिलीज होती है तो आपको आपको जैसे कि आपके पास एग्जांपल के तौर पे हज़ार शेयर्स पड़े सिंटेक्स इंडस्ट्रीज में, तो आपको उसमें थोड़ा रेशो में ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन प्राइस काफ़ी ज़्यादा हाई पे ओपन होते हुए नजर आ सकता है। तो एक देखा है तो आपको आने वाले समय में सिंटेक्स इंडस्ट्री में लॉटरी भी लगती हुई नजर आ सकती है। फॉर एग्जाम्पल आपको जैसे पतंजलि और रुचि सोया का जो केस हुआ था, जहाँ पे अगर आपके पास अगर शेयर सौ शेयर से, तो उसके बदले आपको दस शेयर बीस शेयर, ये जो रेशो है वो अभी तक डिसाइड नहीं हुआ। लेकिन जो मार्केट में न्यूज़ चल रही तो हंड्रेड परसेंट जो हेयर कट तो होते हुए नजर आएगा, क्योंकि जब कंपनी डीलिस्ट हुई थी जब उसकी कीमत करीब तीन चार रुपये के आसपास कुछ थी, लेकिन अब जो आपको सभी को पता है सिंटेक्स इंडस्ट्री जिस तेज़ी से कंपनी काफ़ी पुरानी कंपनी और लोगों के बीच में काफ़ी ज़्यादा चर्चित भी है और काफ़ी ज़्यादा एक फेमस कंपनी भी है और काफ़ी ट्रस्टेड कंपनी भी है, इसके जो प्रोडक्ट्स है काफ़ी ज़्यादा ट्रस्टेड भी है इंडिया में। तो फिलहाल देखा है तो जब भी कंपनी रिलीज होगी तो उस प्राइस पे तो हंड्रेड परसेंट ओपन नहीं होगी, एक काफ़ी ऊपर का लेवल पे प्राइस हमें फिर से मार्केट में रिलीज होते हुए नज़र आने वाली है। और काफ़ी ज़्यादा सब्सक्राइबर्स को ये भी डाउट था कि रिसेंटली जो एनसीएलटी कोर्ट ने डीलिस्ट के रिलेटेड जो एक न्यू रूल बना था जहाँ पे मिनिमम वेटिंग पीरियड हमें पाँच साल देखने को मिला था और जो मैक्सिमम टाइम था वो पुराने टाइम की तरह ही टेन ईयर्स हमें देखने को मिला था। लेकिन ये रूल जो 2024 में आया तो जितने भी स्टॉक्स अभी डीलिस्ट हो गए उनके लिए रूल देखने को मिला। लेकिन आप सिंटेक्स पे नज़र डालो तो ये पहले हुई थी, तो जो अभी देखा है तो मोस्टली स्टॉक्स हमें मार्च या अप्रैल अप्रैल के महीने में ही मार्केट में फिर से रिलिस्ट होते हुए नजर आ रहे हैं। और जिस तेज़ी से जो बड़े बड़े इन्वेस्टमेंट हमें देखने को मिल रहे हैं सिंटेक्स इंडस्ट्री में वेल्सपन की तरफ से, तो आप यहाँ से ईजिली प्रिडिक्ट कर सकते हो बहुत जल्द हमें कोई बड़ी अपडेट देखने को मिल सकती है सिंटेक्स इंडस्ट्रीज में। तो फिलहाल तो देखा है तो सिंटेक्स इंडस्ट्रीज में हमें जो एफपीओ की बातें काफ़ी तेज़ी से चलती हुई नजर आए, तो बहुत जल्द फिर से इसकी जो रिलीज़ की डेट है हमें देखने को मिल सकती है। और साथ ही जो बड़े बड़े इन्वेस्टमेंट हो रहे हैं तो हम यहाँ से काफ़ी एक पॉजिटिव साइन नज़र आ रहा है सिंटेक्स इंडस्ट्री फिर से रिलीज होने के, और हंड्रेड परसेंट सिंटेक्स इंडस्ट्री आपको बहुत जल्द रिलीज होती हुई नजर आने वाली। तो अभी तो हम फिलहाल इसमें होल्ड ही कर सकते हैं क्योंकि और हमारे पास कोई ऑप्शन भी नहीं है। तो अभी के लिए बस इतना ही। सिंटेक्स इंडस्ट्रीज पे आपको मेरा वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करो, और आपको मेरे दिए गए वीडियो में कोई डाउट हो या किसी और स्टॉक के बारे में आपको जानना हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.